आज हम लोग हैं कनॉट प्लिस में और हमारे साथ वो महान शक्षित मौजूद है एयार जौसी साहब और बालागराम बाउची जिन्हों जो बहुजन समाज के दर्द को हमेशा लेके जीते हैं और सुबे से शाम तक बहुजन समाज की बात करते हैं और कोई भी मिशन मुव्मेंट का काम होता है तो उसमें बढ़ चल कर हिस्सा भी लेते हैं जोसी साहब और बालागराम जी आपका हमारे चनल में स्वागत है पहले दो एर जोसी साहब ये बताइए कि आज जो धरना प्रदेशन हो रहा है जो रवीदा समाज का मंदिर को तोड़ा गया है उसको लेके कोई 12 तारिका धरना कर रहा है कोई 19 का कर रहा है कोई 21 का कर रहा है तो इतने धरने प्रदेशन कोई अपने गली में कर रहा है कोई अपने ज होना चाहिए इसका सही तरीका जय वहिम साथियों और जय गुरु रविदार जी मैं इसमें मेरा ये कहना है कि देखिए वो जो जगे है जो जहां गुरु जी की जगे है वो 600 साल पहले सिकंदर लोधी के टाइम से लोट है और ये जगे चुके हमारी पूरी भुजन समाज की वहाँ भावनाई जोड़ी हुए है हमारी वहाँ आत्मेता से हम उनको मानते हैं चुके ऐसा एतिहास भी बताता है कि स्वेम संथ गुरु रविदार जी उस जगे आकर के रूके हुए है और ये कोश्चन जहां तक धरने परदर्शन का है मैं सब सरदे सातियों से गुजारिश करूँगा जितने भी बुद्धी जीवी समाज के लोग है कि वो सब लोग मिलके एक ही दिन धरने परदर्शन करें और वो धरने परदर्शन जो है वो केवल तुगला गवाद उसी भूमी पहुना चाहिए खाली जंतर मंतर पाने से इसका कोई उचितर नहीं बनता और जो लोग अपने जगे जगे कर रहे हैं उसका भी मैं मानता हूँ कोई ये नहीं होता है पूरे समाज को मिलकर के ये धार्मी का मामला है भावनाओ का मामला है सेंटिमेंट का मामला है हमारे सब के सेंटिमेंट उस भूमी से जुड़े हैं उस धर्ती से जुड़े हैं उस मंदिर से जुड़े हैं इसलिए हम सब को एक निन्ने लेना चाहिए जितना भी बुद्धी जीवी लोग हैं जितने भी लोग इसमें सिर्कत करना चाहते हैं कि हम सब लोग एक दिन चुने एक टाइम चुने और उसी टाइम जा करके हम अगर धन्ना परदर्शन करना है और अपनी ताकत दिखाने तो उसी जगह जा करके जहां अपना तुकलगाबाद जो मंदिरी का स्थान है मुई जा करके धन्ना परदर्शन होना चाहिए अधरवाईज उसका कोई उचित नहीं कि जंतर मंतर पाएं जोशी सब बहुत सारे लोग अमिड राइड हैं कुछ बुद्धिस्च हैं और कुछ कबीर पंथी हैं तो बहुत अलग-लग समाज के लोग आए हुए हैं झाल लोग यह भी सोचते हैं कि राइदाशी समाज का मंदिल तूटा है हमारे समाज का तो तूटा नहीं है तो किस चीज का इंतजार करते हैं उनको उस धरने प्रद्शन में आना चाहिए यह नहीं आना चाहिए देखे जहां तक मेरा ये मानना है कि बाबा साहब ने जब से हमें बहुत धरम की बात बताई उसके बात से और उससे पहले जहम सब लोग गुरु रविदार जी को मानते थे और संथ गुरु रविदार जी की जो माननेता है पूरे भारत में है और वो हमारे धार्मिक गुरु अगर इन दोनों को अलग-अलग बांट करके कोई समाज देखता है तो मैं समझता हूं न तो वह मेड़कराइट है न वह सिधान्तवादी है न रविदासी है हमारा एक समाज है और इस मुद्दे पर हमें एक होना चाहिए हमें दूसरों से भी शिक्षा लेनी चाहिए कि एक धर्म में आपने देखा होगा कितने दई देवतार कितने वो हैं कितने सिस्टम हैं सब एक एक सुर में बात करते हैं हम केवल बुरा ही तो करते हैं लेकिन उनसे ग्रहन करना चाहिए उनसे शिक्षा भी लेनी चाहिए कि ये हमारे जो दो एक धर्म गुरू और दूसरे जिन्दी गुरु हैं बाबा साब अगर देशी बाहसा में कहा जाए कि बाबा से पोते को अलग नहीं किया जा सकता तो जहां तक संत्रविदार जी है वो हमारे सिरोमणी है और बाबा साब जो है उनके बाद आए और आपको जान के ये अचरज नहीं होगा कि जो उनकी बाणी अगर उसका हम एनलाइसिस करे है और उनकी बाणी को ही बाबा साब अपने सविधान में लिख करके बहवान बुद्ध कीर बाबा साब की जो जो संत्रवीदार जी ने कहा उस समय में भक्तिकाल में ये सिद्ध किया को हम्भी लैस नहीं है तो बक्तिकाल था उन्होंना पुरू किया जैसे बाबा साहब ने राज्दी उसमें पुरू किया तो जो लोग कवीरपन्ति हैं और बुद्धिस्ट हैं और रविदासी हैं हम अलग नहीं हैं हम सब एक हैं हम सब को मिल करके इस चीज का बिरोध करना चाहिए और सर्टैनली एक प्रेसर बनाना चाहिए ताके वो जो हमारे सेंटिमेंट जिसने भावना जूड़ी हैं वो जग सेप करके इस चीज को ताके समाज में देश में एक शांती का वातवन बना रहे और इनको यह लोट कर देने चाहिए इससे कोई बहुत भारी जो है डीडिय को बहुत लंबा चोड़ा इसमें यह नहीं होना जा रहा बहुत से मंदिर हैं बहुत से टेंपिल हैं बहुत अगर दिल्ली में हम एनलाइसिस कराएं और दिल्ली में हम उसका पूरा एक इंस्पेक्शन कराएं तो एक रिपोट सामना है कि 100 की नहीं हजारों की तादाद में ऐसे मंदिर इस डीड़े लेंड पर बने हुए तो एक मंदिर से हमें क्या पत्ती हो सकती हैं अगर वागी आप समा इसमाज को एकांत में था जहांपे ना कोई प्रोजेक्ट आने वाला है ना कोई अभी कुछ निर्वान होने वाला है उसके बावजूत भी इस मंदिर को यह वह पता है देखे जहां तक आप हमारे गुरु स्थान की बात कर रहे हैं यह बात आपकी सहीं है कि देश में जितने भी मंदिर बने हुए है जादकन मंदिर सरकारी भूमि बने हो है पारकोंब बने हुए है पुब्हावा दिया जाता है जब्कि उन मंदिर से लोग हित मैं एक अव वस्ता होती है, ट्रैफिक डाइवर्ट होता है, उसके बावदूर को ऐस रखा जाता है, जहां तक आप देखेए हमारे तकलगा अबादिक गुरुस्तान की बात कर रहे हैं, इस भूमी की विकास प्रादियान कोई ऐसी आवसकता भी नहीं है। इस देश में अगर आप देखो तो तथाकत भुद्ध के बाद संत्रों में रविदाजी, कबीर, नानाक और जोतिवा फूले, बावसाब अमेट कर तो यह सब एक विचार धारा के एक चैन बनी हुई है जिस जो की पूरी मानुता कल्यान के लिए है तो यह ठेश जो पहुच जाइ कही है इसके लिए सरकार को स्वते ही संझ्ञान लेकर सपार को इस पर अपना संग्यां लेना चाही और वह जमीन पुने जूरुरी ऒड़ीताज इस निर्मान करदाना चाही है और जहां तक आप चाह रहे कि आंधोनन की बात कह रहे हैं anthrop quiz जो शेंसे जो जों से जमार क्योंकि हमें पर फोटों पर माला की जरुद नहीं है, हमें विचार को समाज को ले जहना है, जिस विचार से समाज का क्लिभान होना है बालगराम बौजी के बारे मैं बता दूँ कि बहुत अच्छे समाज से भी हैं और बहुजन समाज की पीड़ाओं को बहुत अच्छे से ही समझते हैं और दो अप्रेल को जो बच्चे शहीद हो गए थे समाज के नाम पर उन बच्चों को मूर्तियों का काम देने करा और समाज में घर जघर जाकर उनको एक आर्थिक सयोब भी दिया बारगराम बौजी जो इतना बड़ा आंदोलन होने वाला है रवीदासी समाज का 19 तारीक और 21 तारीक का इसके पीछे कोई रणनिती नहीं होती है अगर कोई बच्चे फस्ते हैं किसी को कोई परिशानी होती है तो सरी तक शूच्छं भी अतने बिड़े बरे आaelला गीजन को करने लिए है खिलिप अर्गर किसी अस्वार्थ के लिए सभी किसलिए आई दिन फैल हो जाता था है समाज में जागरतीपूरी है आपने देख अधो ऑगा अधर्ण हुआ दिया सरकार को जुक्त अपड़ा और मैं तो अधर्ण के बाद सरकार को समझना चाहिए कि सरकार इस तरह कोई तो देखिए ऐसा नहीं है उनको भी मिली है और जहां तक इस अंदरुन की बात है जो अंदरुन कारी के रहे हैं या जो लीड कर रहे हैं मैं तो निवे दिन करूंगा आपके माध्यम से कि वह योजनाबद बना के चलें और लोखित के लिए चलें अपना नीजी स्वारत को त जोशी साब एक आखरी सवाल मैं आपसे करूंगा कि जो बहुजन समाज के जो रहनुमा थे वो बाबा साहब डॉक्टर बीयार अरंबेटगर थे और उन्होंने बुद्धरम अपनाया अब बुद्धरम अपनाने के बाद उन्होंने तमाम चीजों को छोड़ दिया लेकिन अबी 21 तारिक को बताया जा रहा है कि अगर 21 तारिको रविदासी समाज का फैसला रविदासी समाज के फित्मे नहीं होता है तो वो तमाम जितने भी देवी देवता हैं उन सबको अपने मंदिर से निकाल कर बाहर छोड़ेंगे तो ये कारणरे कहां तक सई है या बहुजन समाज के देवी देवत्ता हैं या नहीं हैं उस पे भी रोश्णि डलें देखे जहां तक भूजन समाज के देवी देवत्ता का परसण उठता है अगर आप आधिकाल में चला जाओ कभी भी आपने देखा होगा हर जगे इनका तुरसकार हुआ इस समाज का तरशकार हुआ बेशकार हुआ इसको इनको कभी मंदिर में जाने की कोई किसी ने लाउ नहीं किया यदि कोई आनन फार में मंदिर में चला गया तो उसके साथ जो उसकी बेजती हुई या जिस तरह से उसको परताडित किया गया वो किसी से चिपा नहीं है इवन मैं आपको एक उधारन देना चाहूँगा कि 2013-2014 में साइद पूरी मंदिर में किसी को जाने इन दिया गया तर यहां से सी कमिशन के चेयरमें थे मिस्टर पी अल पूनिया और वहां मंदिर में जाना चाहते थे जैसे उसको वहां के मैंत को पता चला के यह मंदिर में जा रहा है तो वह मंदिर बंद करके भागे तो आज भी आज की स्थिती भी है का आज भी मंदिर में जहां यह छोड़िया आप सहरों की बात लेकिन लोकल में अगर आप जाईए द देवी देवता जिनको हमें एक डराक रखवा जैसे ठीक उसी तरह से जैसे एक खेत में डरावना गार देते हैं और उससे डरता है पक्षी नहीं आएगा खेत नहीं खराब करेगा ठीक उसी तरह से ये सारा जो सिस्टम है ये उसी पैटरन पर है एक डरावा और भरम पड़ा कहा है कि पहुं कुछ भी नहीं है और सबसे बड़ी बात है कि जहां हमें आधर नहीं मिलता जहां हमें लोग हिंदू समझते तो सर्टैलि हमें उस धरम के बारे में सोचना पड़ेगा जो बदधार WILैं और बीडिक समाज के कुछ हिसे को जल्दी थोड़ी सी बुद्धीस बात की आगी कि भी फैक्ट क्या है बावा साब जो कहते थे उसमें कितनी यह है और कहते तो गुरू संत्रविदार जी ने भी ऐसा ही कहा लेकिन उसकी फोलोइंग में कहीं ना कहीं थोड़ा सा लोगों ने ट्वीट कर दिया और उनके मंदि था तो वो किस तरह के समाज को चाहते हैं और कैसे भगवान चाहते हैं सोचने का एक बहुत बड़ा परशन है उनके सामने और अगर अगर यह नहीं हुआ इस तरह की भावनाएं नहीं हुए तो लोगों को ठेस पहुंचेगी इस जहान उसको बेज थोना पड़ता है ठेस तो उससे दूर जाता है तो वो समय दूर नहीं है कि लोग वहां से अटेंगे और बहुत धरम को अपनाएंगे इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप इस सबसे पहले